हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Unique Plus पर। मित्रों, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी ठीक हूं। दोस्तों, आज हम बात करते हैं टॉपिक संधि को लेकर लेक्चर टू टू को। ठीक है, इससे पहले हम आपको संधि का लेक्चर वन के विषय में हमने आपको बता दिया। दोस्तों, ये संधि आपके UPSSSC SSC GD और आगामी जितनी भी परीक्षाएं हैं उसके लिए काफ़ी लाभकारी सिद्ध होगी। इसलिए आप लगातार हमारे चैनल से जुड़े रहें, चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें। ठीक है, तो आज हम लेक्चर टू पर बात करते हैं। इससे आगे जो कल लेक्चर वन में बताया था उससे आगे आज बात करते हैं। ठीक है, और जैसे कि आप जानते हैं कि संधि किसे कहते हैं, दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार, दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को संधि कहते हैं। संधि जो होता है वो संस्कृत भाषा का शब्द होता है। यह शब्द रचना के अंतर्गत यह उसी प्रकार सहायक होता है जिस प्रकार उपसर्ग, प्रत्यय और समास। ठीक है, और संधि के अगर भेद की बात करें तो संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करते हैं स्वर संधि पर बात करते हैं। स्वर संधि के अंतर्गत हमने दोस्तों आपको दीर्घ संधि और गुण संधि के विषय में बता दिया था। आज हम वृद्धि संधि पर बात करते हैं, फिर उसके बाद में यण संधि पर, अयादि संधि पर। ठीक है, अब यहाँ पर बात आगे बात करते हुए आगे बताते हैं। स्वर संधि के अंतर्गत मैंने आपको बताया था दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण और अयादि संधि। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम दीर्घ संधि और गुण संधि पर के विषय में हमने आपको लेक्चर वन में पूरा डिटेल से समझा दिया था। आज हम वृद्धि संधि पर को लेकर बात करते हैं। वृद्धि स्वर संधि, ठीक है, वृद्धि स्वर संधि पे बात करते हैं। इसका जैसे रूल्स है, नियम, यदि आ या आ के बाद यदि आ या आ के बाद ए या ए आए, ए या बड़ी ए आए, यदि आ या आ के बाद ए या बड़ी ए आए तो दोनों के स्थान में, तो दोनों के स्थान में यदि आ या आ के बाद ए या बड़ी ए आए तो दोनों के स्थान में ए, बड़ी ए, बड़ी ए तथा दोनों के स्थान में बड़ी ए तथा ओ या ओ, ओ आए, ओ छोटा ओ या बड़ा ओ, छोटा ओ या बड़ा ओ आए तो दोनों के स्थान में बड़ा ओ जाता है। तो दोनों के स्थान में, स्थान पर बड़ा ओ हो जाता है। ठीक है, दोनों के स्थान पर बड़ा हो जाता है। यदि छोटा आ या बड़ा आ के स्थान पर ए या बड़ी ए आता है, आए तो दोनों के स्थान में बड़ी ए तथा ओ या ओ आ, हो तो दोनों के स्थान पर बड़ा ओ हो जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल बताते हैं हम यहाँ आपको, जैसे आ छोटा आ प्लस ए, यानी छोटा आ और ये ए, तो ये बड़ा बन जाता है, ये बड़ा। ठीक है, तो यहाँ एक प्लस एक, एक प्लस एक यानी एक एक, एक एक, इस तरह से। ये देखें आप, आ छोटा आ प्लस छोटी ए यानी बड़ी ए का रूप ले लिया ये, यहां पर हमने आपको बताया था अभी। और इसका जैसे एक प्लस एक यानी एक एक, यानी ये देखें आप, ये का पे बड़ी ए की मात्रा है ये दो, तो ये बड़ी एक ये हो गया यहाँ पर बड़ी, तो एक प्लस एक आने एक एक। ठीक है।
आगे और बात करते हैं, बताते हैं। इसी से, इसी तरह से यहाँ छोटा आ और बड़ी ए, कुछ भी आ जाए यानी बड़ा होता है उसका, बड़ी ए, इस तरह से बन गया, ठीक है। जैसे छोटा आ और बड़ी ए यानी बड़ी ए, तो नव धन ऐश्वर्य, जैसे नव धन ऐश्वर्य, नव प्लस ऐश्वर्य यानी नवैश्वर्य, नवैश्वर्य, इस तरह से देखें आप कि छोटा आ और ये बड़ी ए यानी बड़ी ए हो गई यहाँ पर, तो नव धन ऐश्वर्य, इसमें आ छुपा हुआ है, अ नब और प्लस ये बड़ी ए, इस तरह से आ और ए ये दोनों मिलकर ए का रूप ले लिया, तो एक पर यहां पर देखें नवे, इस तरह से जो ये हमारा बड़ी ए हो जाएगा यहाँ, यानी बापे बड़ी ए लगी है इस तरह से, ठीक है। और एग्जाम्पल बताता हूं मैं आपको, जैसे कि बड़ा आ प्लस ए छोटी ए, बड़ा आ प्लस छोटी ए, ये भी इसका बड़ा बड़ी ए का रूप ले लेगी ये इस तरह से, ठीक है। तो ये इस तरह से ये सदा धन एब यानी सदैव, सदा प्लस एब, ये होता है सदैव, सदैव, सदा धन एब यानी सदैव। ये आ तो सदा, इसमें मैं आ छुपा हुआ बड़ा, ठीक है। इसका पहला लेटर देखें ए, ये ए बड़ा और ये ए, ये दोनों बड़ा आ प्लस ए मिलकर बड़ी ए होता है, बड़ी ए, बड़ा आ प्लस ए यानी बड़ी ए, तो बड़ी ए के रूप में दा पे दो मात्रा लगी है बड़ी ए की, ठीक है। तो ये हो गया बड़ी ए इस तरह से, ठीक है। इसी तरह से और एग्जांपल समझे आप, जैसे आ प्लस या ओ जोड़ लो यहां पर इस तरह से, आ छोटा आ प्लस ओ, यानी ये बड़ा ओ का रूप ले लेगा ये इस तरह से बड़ा ओ। मैंने आपको अभी बताया था इधर, आप जैसे छोटा आ प्लस ओ यानी बड़ा ओ। अब यहां पर क्या होगा, जैसे कि एग्जाम्पल परम धन ओजस्वी, परम धन ओजस्वी, परम प्लस ओजस्वी यानी परमोस्वी। इस तरह से देखें, ये आ प्लस आ यानी बड़ा आ, तो इस तरह से परम धन ओजस्वी। अब ये क्या हो जाएगा, यानी हमारा परमोजस्वी। इस तरह से देखें, ठीक है। इसमें देखो आ और आ, परम परम, इसमें आ छुपा हुआ पीछे देखें, परम म प्लस ओ, ओ ये हमारा पहला है। तो हमने आपको बताया था आ प्लस ओ यानी बड़ा ओ, बड़ा ओ को रूप ले लिया इसने। अब यही आ प्लस ओ यानी बड़ा ओ, तो मां में देखें जी बड़ा ओ, इस तरह से। तो यहां पर परम धन ओजस्वी यानी परमो जस्वी, ठीक है। आगे एक और एग्जांपल समझे, जैसे आ प्लस बड़ा ओ, तो ये भी हमारा बड़ा ओ होगा। आ प्लस ओ यानी बड़ा ओ होगा। तो परम धन औषध, परम धन औषध, इस तरह से। तो देखें यहां परम आ ये आ गया और बड़ा ओ ये हो गया, आ और प्लस ओ बड़ा ओ, आ प्लस ओ यानी बड़ा ओ, तो परम मोषद, परमोषद, मां पे ये बड़े ओ की मात्रा आ गई। देखो परमो आ प्लस ओ यानी मो, यानी बड़े ओ की मात्रा इस पर आ गई, बड़ा ओ, ठीक है। ये होता हमारा इस तरह से, ठीक। तो ये दोस्तों हमारी वृद्धि संधि के एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। वृद्धि संधि में हमने आपको बताया यदि आ या आ के, आ या आ के के बाद के बाद ए या ए आए तो दोनों के स्थान पर बड़ा ए तथा ओ या ओ हो तो दोनों के स्थान पर बड़ा ओ हो जाता है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल मैंने आपको ये बताए यहां पर, ठीक है। आगे बात करते हैं यण स्वर संधि पर। यण स्वर संधि, ये वृद्धि संधि हमारे यहाँ हो गई, ये हमने आपको पहले बताया था, ये भी हो गया। अब यहाँ हम बात करते हैं यण संधि पर। यण स्वर संधि, इसका नियम, यदि ई ई उ और उ और ऋषि, ई छोटी ई बड़ी ई छोटा उ और बड़ा उ और ऋषि, यदि ई ई उ और उ और ऋषि के बाद कोई भिन्न स्वर आए, के बाद कोई भिन्न स्वर आए, यदि छोटी ई बड़ी ई उ और ऋषि के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो ई और बड़ी ई का या, ई और ई का तो या, और उ और उ का वा, उ और बड़ा उ का वा, ठीक है। यदि ई और ई का तो या और उ और उ का यानी वा तथा ऋषि का रा हो जाता है, तथा ऋषि का रा हो जाता है, ऋषि का रा हो जाता है, ठीक है। ई और ई का या, उ और उ का वा और ऋषि का रा हो जाता है, यानी या वा और रा, ठीक। जैसे जैसे यहाँ हमने लिखता है, हम लिखते हैं ई प्लस आ, मैंने आपको बताया ई, यदि ई और ई और उ और इसके बाद कोई भिन्न स्वर आए, भिन्न स्वर आए तो उसका क्रम से ई और ई का तो या और उ और उ का वा और ऋषि का रा हो जाता है। इस तरह से ई प्लस आ यानी या, या क्या हो गया या। तो यहां पर हमने एग्जाम्पल लिखते हैं, जैसे यदि, यदि धन अपि, यदि धन अपि, ठीक है, यदि, इसमें देखो छोटी ई यहां पर और ये आ, तो ई और आ बिल्कुल या होता है, तो यदि धन अपि यद्यपि, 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 ठीक है। इसी तरह से यहां पर देखें ई प्लस बड़ा आ, ई प्लस बड़ा आ यानी या या या, ठीक है। अब यहां पर जैसे कि अति धन आवश्यक, यहां देखें अति धन आवश्यक, अति ई छोटी ई प्लस बड़ा आ, तो इसका क्या हो जाएगा? छोटी ई और आ, यानी इसका हो जाएगा या, तो अत्यावश्यक, अत्यावश्यक, अत्यावश्यक या देखें ये या आता है यहां पर, ठीक है। तब ई और आ मिलकर या हो जाती है, तो ई प्लस आ यानी या, अति धन आवश्यक, इसमें छोटी ई, ता पे छोटी की मात्रा ई और ये आ, तो ई प्लस आ यानी या, या का रूप, तो या का रूप देखो इसमें अत्या, तो या इस तरह से, ठीक है, अत्यावश्यक। और एग्जाम्पल बताते हैं, जैसे यहां लिखते हैं हम ई प्लस उ, ई प्लस उ, मैंने इसका बताया था यानी ई प्लस उ यानी यू, अलग अलग स्वर आ रहे हैं, यू इसका रूप ले लिया, जैसे अति प्लस उत्तम, अति प्लस उत्तम, अति प्लस उत्तम, तो यहां देखें ता पे छोटी की मात्रा ये और प्लस उ, तो ई प्लस उ यानी किसका रूप ले लेगा? यू का, तो अत्युत्तम, अत्युत्तम, अत्युत्तम ये आ गया, ठीक है। ई प्लस उ यानी यू, ये होता हमारा, जैसे यहां एग्जांपल अति प्लस उत्तम यानी अत्युत्तम, तो ये देखें यहां यू, तो ई प्लस उ ने हमारा यू का रूप ले लिया ये इस तरह से, ठीक है। आगे बात करते हैं आ, जैसे उ और प्लस आ, अब यहां पर बात करते हैं उ प्लस यहां होता है आ, यानी उ प्लस आ होता है वा, इसमें सब वा आ जाता है। जैसे कि उ प्लस आ यानी वा, मैंने आपको अभी इससे पहले बताया था। तो यहां पर इसका एग्जाम्पल जैसे हुआ हमारा उ प्लस आ यानी वा, अनु प्लस आय, अनु प्लस अनु प्लस आय, इस तरह से। उ प्लस आ यानी अनु प्लस अय, तो यहाँ पर इसका वह हो जाता है, तो यू क्या कहलाएगा दोस्तों? अन्वय, अन्वय। इस तरह से देखें आप, उ प्लस आ यानी वाह, उ प्लस आ यानी वाह। अब यहाँ देखें उ, तो यहाँ पर ना पे उ की मात्रा लगी है, छोटा उ प्लस आ, इसने रूप ले लिया वाह का, किसका? वाह का, तो वाह देखो ये एरिया यहाँ वाह, इस तरह से, ठीक है। उ प्लस आ यानी वाह, वाह का रूप ये रहा अन्वय, ठीक। आगे बात करते हैं, जैसे कि यहां होता है हमारा उ प्लस बड़ा आ, उ प्लस बड़ा आ यानी ये हो गया वाह, क्या होता है? वाह। उ प्लस आ यानी वाह, तो इसमें होगा मधुधन आलय, मधु धन आलय, ठीक है। तो मधुधन आलय यानी इसको हो गया मध्य, मध्यवालय, मध्यवालय। यहाँ देखें आप, उ तो छोटा धापे छोटी उ की मात्रा ये छोटा उ और ये इसका पहला लेटर आ, तो उ प्लस आ मिलकर बा बनता है, तो देखो यहाँ पर ये बा का रूप ले लिया इसने यहाँ मधवालय, ठीक है। आगे बात करते हैं, जैसे कि हम यहां पर देखें आप राग की बात करते हैं, जैसे ऋषि प्लस ऋषि प्लस आ, ऋषि प्लस आ यानी होगा रा। मैंने आपको बताया था ऋषि प्लस आ यानी रा, तो इसमें पितृ प्लस अनुमति, पितृ प्लस अनुमति, इस तरह से, ठीक है। तो ये पितृनुमति, पितृनुमति, इस तरह से देखें आप, ऋषि प्लस आ यानी रा, तो यहां पर ऋषि ये रिया प्लस रा, ये आ, आ ये रिया, तो ये किसका रूप ले लेता है? रा का, तो पित्रा, पित्रा ये ये राम का आ गया यहां पर इस तरह से, ठीक है, पित्रानुमति। ठीक इसी तरह से एक एग्जांपल और बताता हूं मैं आपका इसका।
जैसे ऋषि प्लस बड़ा आ, ऋषि प्लस बड़ा आ, यानी ये क्या होता है हमारा रा। ठीक है, पितृधन आदेश, पितृधन आदेश, इस तरह से देखें आप तो त्रा पितृ ऋषि इसमें छुपा हुआ है प्लस आ एरिया। ठीक है, तो ये किसका रूप लेगा, रा का, तो पित्रादेश, पित्रादेश, इस तरह से। ठीक है, ये तो दोस्तों ये हमारी हमने कई एग्जाम्पल इसके बता दिए, बाकी के ये सब मैंने आपको क्लियर कराया। यण संधि के, के विषय में पूरे एग्जाम्पल मैंने बताए कि कैसे कैसे हो। यदि ई और ई और उ और उ और ऋषि के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो क्रम से ई और ई का या और उ और उ का वा और ऋषि का रा हो जाता है। इसका एग्जाम्पल मैंने सब ये दे दे के आपको बताए, देखो इसमें या का यूज हुआ, ठीक है, इस वाले में। और इधर देखें, इधर वा का यूज हो गया यहाँ और इधर रा का होता है, तो हमारी ये संधि भी, भी कंप्लीट होती है। ठीक है, आगे बात करते हैं अयादि संधि पर लेकर, अयादि स्वर संधि, अयादि स्वर संधि पर बात करते हैं। यदि ए और ए, यदि ए और ए, ए और ए, ओ ओ, ओ और ओ, बड़ा ओ, ठीक है, के बाद, के बाद कोई भिन्न स्वर, बाद कोई भिन्न स्वर, के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो, भिन्न स्वर आए तो ए का आय, ए का आय और बड़ी ए का आय ए का आय और बड़ी ए का आय और ओ का अब और बड़े ओ का आब। ओ का अब और बड़ी ओ, बड़ा ओ का आब हो जाता है, आब हो जाता है। यदि नियम, ठीक है, यदि ए ए और ओ और ओ के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो ए का तो आए, ए का आए और बड़ी ए का आए और छोटा ओ का अब और बड़ा ओ का आब हो जाता है। ये इस तरह से ऐसे बदलते जाते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल समझना। जैसे यहां पर हम लिखते हैं ए प्लस आ, छोटी ए प्लस आ, तो इसका क्या होगा, छोटी ए का मैंने ए बताया था और यार ये आए, तो क्या होता आए, आए। ठीक है, यहां पर आप जैसे न प्लस अन यानी नयन, न प्लस अन यानी नयन, न प्लस अन यानी नयन। ए और आ, ए और आ मिलकर होता हमारा आए, तो न प्लस अन यानी नयन। यहां पर देखें न तो ये ए की मात्रा आती है छोटी ए की इस पर, ठीक है, और ये आ एरिया ए प्लस आ और ए प्लस आ यानी आए का रूप ले लिया इसने, किसका, आए का। तो देखो नयन, नयन, आ, ना पीछे से आवाज आगे आ रही है तो आ इसमें छुपा हुआ है, ना आ और या ये रिया आए। ठीक है, देखो आए, ए और ए मिलकर आए इस तरह से। चे प्लस अन, यहां पर देखें आप, ठीक है, तो ये भी इसी तरह से होगा चयन, चयन, जे प्लस अन यानी चयन, इस ए प्लस आ, ये देखें ए प्लस आ इसमें आया, तो ए प्लस आ मैंने बताया आई में, में चेंज हो जाता है, किसमें हो जाता है, आए, ए प्लस आ यानी आई में। तो यहां पर देखें आप, यहां देखो आए च या चा के बाद में आ आता है, आ और या, ये इस तरह से तो चयन होता है। ठीक, आगे और समझे।
यहाँ पर और बताता हूँ एग्जाम्पल, जैसे कि यहाँ हम लिखते हैं जैसे बड़ी ए प्लस आ, बड़ी ए प्लस आ यानी आय, इसका आय होता है, इसका आय हो जाएगा, इसका क्या होगा आय, बड़ी ए प्लस आ यानी आय। अब इसका एग्जाम्पल जैसे न प्लस अक नायक, न प्लस अक नायक, क्या देखें आप, ए प्लस आ आय, न तो इसमें आ गई बड़ी ए, ये इस तरह से, प्लस आ, ये आ, तो ए और आ मिलकर आय होता है। तो इसमें यहां पर देखें ना तो बड़ा ना पे पीछे से बड़े आ की आवाज आती है, ना तो आ, ना या आय, ठीक है, ये आय होता है इस तरह से। इसी तरह से आगे और समझे, जैसे यहां हमने लिख दिया गे धन अक, गे धन अक यानी गायक, गायक। अब यहां देखें आप, गे धन अक, बड़ी ए और आ मिलकर आय का रूप ले लिया, तो यहां देखें गा आ, सेम ऐसी एग्जाम्पल ये है एक दूसरा, और वही तरीका है इसको करने का। ये देखो यहां पर देखो ए और आ और आय, और यहां देखें आप इस तरह से, ठीक है, तो गायक हो गया। आगे बात करते हैं, जैसे ओ प्लस आ यानी अब, मैंने बताया था आपको अब, इसका अब हो जाता है। जैसे यहां हमने लिख दिया पो धन अन, पो धन अन पवन, पवन पो तो ओ, ओ की मात्रा यहां निकल रही है, देखें आप, प्लस आ तो पो ओ प्लस आ, ओ प्लस आ अब क्या होता है अब। यहां देखें आप पवन, प पा पीछे से आ और वाह जे रहा इस तरह से, और यहां देखें आप, ठीक है। इसी तरह से आप और आगे समझें, जैसे कि यहां हमने लिख दिया आपको जैसे बड़ा ओ प्लस आ, यहां पर बड़ा ओ प्लस आ आ गया, तो इसका क्या हो जाएगा आब, आब। क्रम से मैंने आपको बताया था अभी इससे पहले, ये अब और ये आब, ठीक है, इससे पहले आए और आए।
ओ प्लस आ यानी आब। अब इसमें हम जैसे कि क्या कैसे करते हैं, जैसे भो प्लस अन, भो प्लस अन, जैसे प धन अन नहीं सॉरी, जैसे कि प प्लस अन, प प्लस अन यानी पावन, प प्लस अन यानी पावन। यहां देखें आप, इस पे ओ की मात्रा आती है, ये ओ, ठीक है, प्लस आ, तो ओ बड़ा ओ प्लस आ यानी आपका रूप लेता है आपका, तो पा आ पीछे से आ गया और ये बा आ गया आब, ठीक है, ये आब हो गया पावक, इस तरह से। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने आज आपको यानी स्वर संधि के अंतर्गत दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि के विषय में पूरे डिटेल से समझाया। आज लेक्चर वन में मैंने आपको संधि, दो संधि बताई थी, उसमें दीर्घ संधि और गुण संधि के विषय में बताया। इसमें हमने आपको तीनों संधि बता दी, यानी वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। इसी तरह से मैं आपके सामने लगातार वीडियोस लाता रहूंगा और आप लगातार हमारे चैनल से जुड़े रहें, चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करें। ठीक है, वीडियो आ, मैं आ, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ठीक है, और जैसे कि दोस्तों बिना कह, कहते हैं कि बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता है, यानी आप लगातार संघर्ष करते रहिए जिससे कि आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। और यह कहते हैं कि मेहनत लगातार अपनी जारी रखें और कोई आगामी और भी परीक्षाएं होनी है, पीसीएस की भी लगभग डेट क्लियर हो चुकी है कि उसका एग्जाम कब है, ठीक है, ये भी क्लियर है डेट। और मैं समझता हूं कि ये आपकी परीक्षा की दृष्टि से संधि काफ़ी लाभकारी होंगी। कहते हैं दोस्तों जैसे कि मेहनत हमेशा एक दिन ज़रूर रंग लाती है, कामयाबी एक दिन में नहीं मिलती है लेकिन एक दिन ज़रूर मिलती है। जैसे कि कहावत है कि यूं ही नहीं होती है, यूं ही नहीं होती है हाथों में लकीरों के आगे उंगलियां, यूं ही नहीं होती है हाथों में लकीरों के आगे उंगलियां, रब ने किस्मत से पहले मेहनत लिखी है, रब ने किस्मत से पहले मेहनत लिखी है। इसलिए आप अपनी मेहनत पर भरोसा कीजिए और लगातार अपने आपको में इम्प्रूव करते रहिए, जिससे कि आप आगामी परीक्षाओं में जितने भी हों आप सफल हों।
और सफलता आपको ज़रूर मिले। जैसे कहा जाता है दोस्तों, कभी भी आप वक्त और हालात का रोना मत रोना कभी भी कि मेरा हालात ख़राब है या मेरा वक्त ख़राब है। आप लगातार अपने आ, कर, आ, काम को पूरे निष्ठा से करते रहें, पूरे लगन से करते रहें और आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। कभी भी कोई बाधा मार्ग में बहुत सी बाधाएं आएंगी, लेकिन अभी आपको बाधाओं से घबराना नहीं है और आपको लगातार उनका मुकाबला करना है और अपने आप को सफल बनाना है। जैसे कि कहा जाता है कि जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, और जो मिल गया उसे खोया नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें होती है सफलता, हासिल उन्हें होती है सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। यहीं पर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं, मिलता हूं आपको इसी संधि टॉपिक के साथ लेक्चर थ्री में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।